एक लड़की को लगता है कि उसका boyfriend अब उसमें इतना interested नहीं है, अपने boyfriend के लिए वो plastic surgery करवा लेती है, अपनी identity खोने के बाद क्या होता है यह आज के movie का भिरिमाईस है, यह एक thoughtful movie है और हमें एक message भी देखर जाती है, अगर movie में आपको कोछ समझ में नहाता तो last में मैं पू पास उसका नएया चेहरा किस तरह से होने वाला है इसकी photograph होती है यह लड़की जप इस और से टकराती है, तो इसकी photograph डूट जाती है यह लड़की बहुत हुती है और कहती है, यह लड़की बहुत ही में गारिक्टर है, इसका नाम है सीही. सीही ये फोटोग्राफ और फ्रेम लेती है और अपने बॉइफेरंड के साथ एक कैफे में मिलने वाली होती है. जब वे कैफे में अंदर आ कर देखती है, तो उसका बॉइफेरंड वेटर को देख रहा होता है इसके boyfriend का नाम Jee Woo होता है C जब notice करती है कि वो waiter को देख रहा था तो यह बहुत ही चीट जाती है C उससे पुछती है 2 साल हो चुके है कि क्या तुम मुझसे बोर हो चुके हो? Jee Woo कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है C बोलती है तुम्हें इस तरह से भी ही वो नहीं करना चाहिए C ही अभी भी उस पर चिटी ही गए होती है जब यह सब चल रहा होता है तो Jee Woo ने जहाँ कार पार्क ही होती है वहाँ कुछ लड़किया उस कार को टकरा देती है वो Jee Woo को काल करती है और बुलाती है C ही इन लड़कियों को देख रही होती है यह लड़किया Jee Woo को उनका नंबर देती है वो Jee Woo भी अपना नंबर उने देता है C ही इस पर भी चिट जाती है वो कहीती है उनको क्या जरूरत थी उनका नंबर तुम्हें देने की Jee Woo कहती है कि कोई प्रावलम आया कुछ हुआ तो मैं उनको कॉल कर सकता हूँ C ही कहती है कि तुम्हें सिर्फ उन्हें बदना चाहिए था कि इन्शॉरंस यह सब देख लेगा तुम्हें उनसे कॉंटेक करने कोई भी जरूरत नहीं है C ही बहुत ही जिर जाती है और उन लड़कियों के पास आती है उन लड़कियों से वो जगडने लग जाती है कि उन्हें कुछ भी भला भुरा कहती है और लड़किया भी उसे गालिया देती है इसके बाद C ही जीव के घर पर आ जाती है जिवु भी घर आने के बाद उसे गले लगाता है सिही उसे कहती है कि एक ही फेस बार बार देखना कि तुम्हें पोड हो गया है जिवु अभी भी उसे मना करता है ऐसा कुछ भी नहीं है इसा इसो अशोर करता है इसके बाद यह दोनों एक दूसरे के साथ intimate होना चाहते है जीवो बहुत ही ठक गया होता है तो यह सही से कुछ करने भार रहा होता CU से कहती है कि रेस्टरांट में तुम्हें वो लटकी पसन आई थी उसे तुम imagine करो इसके बाद तुम्हों intimate हो चुके है यह हमें दिखता है थोड़ी दरी बाद जब यह बेड़ में होते है तो CU उससे पूछती है क्या तुम उसे imagine कर रहे थे जीवो कहता है कि तुमने ही तो कहा था CU इस पर बहुत ही चीड जाती है इसे अब मालूं हो जाता है कि वो उससे बोर हो चुका है वो आने के बाद उससे पता चलता है कि वो वहाँ से मूव कर चुकी है CI जहाँ काम करती थी उसके कोवरकर के पास भी हो जाता है इस कोवरकर को पुछता है पर इसे पता ही नहीं होता कि उसने कवी मूवीन किया था अब हमें CI एक अलग अपार्मेंट में दिखती है अपनी जो सब फोटोस होती है यह सब कुछ वो जला देती है कुछ मैगजिन से ब्यूटिफुल लेडिकियों की फोटोस निकालती है और उससे वो एक नया फेस बनाती है यह फेस अब उससे चाही होता है यह प्लास्टिक सर्जरी के होस्पिटल में आती है डॉक्टर से जब बात करती है तो डॉक्टर से कहता है कि मैं तुम्हें प्रिटी नहीं बना सकता है मैं सिर्फ तुम्हें डिफरंट मना सकता हूँ और यहीं CI को चाही होता है डॉक्टर से बुचता है क्या तुम तुमारे चेरे से टायट हो चुकी हो सिही कही थी कि प्लीज ये कर दो डॉक्टर फिर सिही को डराने के लिए ब्लास्टिक सर्जरी की प्रोसेजर किस तरह से होती है ये उसे दिखाता है डॉक्टर सीही से कहता है एक बार तुमने प्लास्टिक सर्जरी कर ली तो फिर से तुम अपना ओरिजिनल फेस नहीं पास सकोगी सीही जब यह प्रोसेजर देखती है तो रोने लग जाती है पर इसे अभी भी यह सब करना ही होता है डारेक्ली सीही का ओपरेशन हो चुका है यह हमें दिखता है सीही को अब रिकवर करने के लिए 6 मैंने लगने वाले है यह जो प्रोसेस है यह बहुत ही पेनफुल होने वाली है इसे हमेशा अपना फेस कवर करकर रखना होता है सीउ के फ्रेंड्स को जब पता चलता है कि सीउ से छोड़कर चली गए है तो उसके फ्रेंड उसके लिए एक डेट लाते है और यह सब पार्टी के लिए आते है यह उसे समझाते है कि अब तुम्हें मुवान करना चाहिए C.U. कहता है कि हम 2 साल तक एक साथ थे यह उसे इतनी जल्दी भूलने ही सकता उसका फ्रेंड बोलता है क्या तुम उसे बोरने हो गये थे C.U. को इस तरह से नहीं लगता C.U. के लिए उसके फ्रेंड ने जो डेट लाई होती है इस यह लड़की फिर C.U. से बुशती है यह कहीं हमें चलना चाहिए हमें बाते चाहिए यह उसे इनडिरेक्ली मोटल पर लेकर जाना जाती है यह दोनों जा मोटल पर जाते है और इंटिमेट होने वाले होते है तब ही कोई पत्थर से उनका शीशा तोड़ देता है इस मॉटेल का मैनेजर आता है और इने बहुत डाटता है इन दोनों को यहां से वो भाहर निकाल देता है नेक्स दिन जीवू जब हैंग ओवर होकर उठता है तब उसे उसकी फ्रेंड का कॉल आता है यह जो फ्रेंड है एक कॉलेज की उसकी फ्रेंड है यह एक बड़ी से फोटोग्राफर बन चुकी है जीवू को भी फोटोग्राफ निकालना अचा लगता है इन दोनों में बहुत सारे चीज़े कॉमन होती है यह इस ताउन में नहीं रहती आज एक्जिबिशन है तो जीवू से वो मिलना चाती है एक्जिबिशन में एक दूसरे से मिलते है और डिनर करने के लिए अच्छे से रेस्टोन में आ जाते है यहाँ और वो अपनी पुरानी बातों के बारे में बात करते है जीव की friend अब serious हो जाती है वो कहती है कि जब हम एक दूसरे से मिले थे तब हम दोनों engaged है अब यह दोनों single है तो एक दूसरे के साथ ही हो सकते है इन्हें पहली बार में भी attraction हो चुका था यह फिर जीव को kiss करती है और कहती है कि मैं ladies room जाकर आती हो जीव बाहर उसका wait करता है जब यह ladies room में जाती है तो वहाँ कोई होता है इस movie में हमें दिखाया नहीं गया है कि वहाँ कोन था पर यह सी ही होती है next आने माले कुछ scenes में हमें पता चलेगा जीव जब अपने friend का बाहर इंतजार कर रहा होता है तो वहाँ आती है और उसे मना कर देती है तो कहती है कि आप मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकती है जीव insist करता है मुझे कम से कम तुम्हारे घर तो छोड़ने दो जब वो इसे घर छोडने के लिए आता है तो जबर्दिस तो उसे kiss करता है उसकी फ्रेंड उसे जड़कती है और वहाँ से जाते जाते कह कर जाती है कि तुम बहुत ही happy person हो सिर्फ उसे कुछ भेहव करना है यह उसे कह कर वो चले जाती है इस dialogue से हमें पता जा जाता है कि वो सीही से ही मिली थी सीही जीव से इतना प्यार करती है कि उसने उसके लिए plastic surgery कर लिए है यह जीव की friend को पता है जीव की friend इसलिए ही जीव से अब कोई भी संबन नहीं रखना जाती दूसरे दिन जीव शीप में होता है वहाँ बहुत वह एक लड़की को देखता है यह हमारी सीही ही है पर उसने अपना face cover कर लिया है जीव उसे lift देना चाता है पर उसे देती नहीं जीव यहाँ से directly एक sculpture park में आ जाता है यह जो park है इस समुन्दर के पास ही होता है जीव और सीही ने यहाँ बहुत सारी images ली थी इस park में भी सीही ही आती है वो उसकी photo लेना चाता है इस बेचारे को पता ही नहीं है यह सीही ही है अब next day में हम देखता है कि जीव और उसके friend एक blind date के लिए आयो होते है यह cafe होता है जिसमें वो अलग-अलग board शोड़ देते है इस पर उनका नाम होता है लड़किया भी अपने नाम लिखती है और लड़की भी अपना नाम लेते है जिसके पास opposite board चली गई तो यह लड़की लड़किया यह दोनों एक दूसरे को date करते है जीव को यहाँ एक लड़की पसन आती है पर उसकी board उसके पास आती है नहीं एक अलगी लड़की के साथ उससे date करना पड़ता है यह लड़की समझ जाती है कि जीव उसमें interested नहीं है जीव उससे ज़्यादा formal हो रहा होता है तो accept नहीं करती है यह थी है कि चलो हम shooting करने के लिए जाते है यह तो मज़ा हो सकता है यह लड़की और जीव जब shooting करने के लिए जाते है तो जीव को यह करने में मज़ा आता है वो इस लड़की से फिर से मिलना चाता है यह दोनों जब बाहर आते है तो जीव से कहता है तुम जब यह shooting कर रही थी तुम बहुत ही confident और beautiful लग रही थी लड़की कहती है कि इस days के लिए बहुत ही अच्छा होता है इसके बाद यह दोनों एक दूसरे के opposite पीट करते है और लड़की कहती है कि अगर हम मुड़े तो हम फिर से date करेंगे अगर हम चलते चलेगे तो हम एक दूसरे में interested नहीं है यह हम समझ लेंगे जीओ को उसे date करना होता है पर लड़की मूड़ थी नहीं इस लड़की के आखों में आसो है यानि के sacrifice कर रही है यहाँ भी सी ही उसे मिली है यहाँ पदा चलता है रात में जीओ का friend उसे call करता है वो कहता है कि मेरी जो date थी वो तुम्हें बहुत ही interested थी मैंने तुम्हारा number उसे दे दिया है जीओ को भी वो पसन थी इसलिए उसका wait करता है पर कभी भी उस लड़की का call ही नहीं आता नेकसिन में हमें दिखता है कि जीओ को जो cafe पसन आता है वहाँ वो आ जाता है जिस waiter को movie के first में वो देख रहा था वो waiter अब यहाँ नहीं है यहाँ पर एक नई लड़की काम कर रही है है कागस पर I love you, I love you लिक रही होती है यानि कि यह CE ही है अब 6 मैने गुजर चुके है तो अब वेर नवे face में है यह जीओ के पास जाती है और उसे smile देती है जब वो उसे coffee दे रही होती है तो यह coffee गिर जाती है नेकसिन में फिर से जीओ जब ship पर होता है तो वो फिर से इस waiter से मिलता है यानि CE से वो फिर से एक बार मिल जाता है CE birds को खाना दे रही होती है जीओ भी इसे पहचानता है यह दोनों birds को खाना देते हैं यह दोनों sculpture पार्क में ही जा रहे होते हैं तो Jeeoo उसे leave देता है इन दोनों को इस spot पसन होता है जब यह दोनों वहाँ बेटे होते हैं तो Seeee Jeeoo के साथ picture भी लेती है Seeee Jeeoo से कहती है क्या तुमारी girlfriend है Jeeoo कहता है कि वह 6 मैंने हो चुके है वो मुझे छोड़ कर चली गई है Seeee कहती है कि क्या तुम अभी भी उसका wait कर रहे हो कहता है कि कभी-कभी मैं करता हो पर कभी नहीं भी करता वो कभी-कभी उसे बहुत मिस करता है जब फेसे ship से जा रहे होते हैं तो एक दुसरे को kiss कर लेते है Seeee ने जो letter Jeeoo के लिए लिखा होता है तो एक छोटी लड़की से वो Jeeoo को दे दी थी है Jeeoo जब ये letter लिखता है तो ये Cee का letter है ये देखकर वो बहुत इडिस्टब हो जाता है Jeeoo वेटर को पैचार नहीं पाता उसे लगता है कि Cee है ही नहीं जब एक्टर उसके पास आती है तो उसे उसका नाम पुछता है ये अपना नाम भी Cee बता दी है पर फिर भी इस पर बिलिव नहीं करता जो letter Jeeoo का आया था इस पर Cee अपना नाम लिखती है Jeeoo से मना कर देता है वो कहता है कि मेरे girlfriend का है तुमें इस पर कुछ भी लिख नहीं सकते Jeeoo इस letter को बहुत ये समाल कर रखना चाता है Cee जब letter पर लिख रही होती है तो SM handwriting होती है पर फिर भी ये notice नहीं करता Jeeoo Cee पर जिड़ गयाता है Cee कहती है कि अभी भी अगर तुम अपनी girlfriend से प्यार करते हो तो कल का क्या था कल तुमने मुझे क्यों किस किया था ये इससे जखर कर वहाँ से चली जाती है Jeeoo को बुरा लगता है इस restaurant के owner से वो Cee का number लेता है उसे हो call करता है या वो फिर से मिलना चाता है Cee उसे बोलती है कि वो उसे station पर मिलेगी जब उसे मिलती है तो उसके पीछे हो उसे भगाती है उसका मजा लेना चाती है इसके बाद ये दोनों Jeeoo के apartment पर आ जाते है Jeeoo उसके लिए बहुत सारा खाना cook करता है तो Cee कहती है कि तो मा के ले रहते हो फिर भी इतनी clean apartment Jeeoo कहता है कि मुझे cleaning पसन है Jeeoo बोलता है कि अगर तुमारे apartment ठीक नहीं होगी तो मैं तुमारे लिए साफ कर सकता हो ये दोनों dinner करने के बाद जब बेड़ पर बैठे हुए होती है तो Jeeoo इसके साथ intimate होने वाला होता है पर ये पहले Cee का letter देखता है Cee फिर वहाँ से निकल जाती है दुसरे दिन जब Jeeoo से के apartment साफ करने के लिए आता है तो एक दुसरे से बहुत बाते करते है Cee की जो पुरानी photograph थी ये उससे मिलती है ये वह देखने वाला होता है तो भी Cee इससे चीन लेती है चीन कर वह उसे चुपा देती है और इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है Cee Jeeoo से पूछती है क्या तुम अपनी girlfriend को भुला पाओगे ये जीoo के लिए आसान नहीं होता Cee को अब बहुत ही पज़ता होता है वह अपने आप से कहती है ये ही उसे चाहिए था अलग face वो चाती थी पर अब Jeeoo उससे बैयर नहीं करता वह अभी भी उसकी पुराने face से ही पैयर करता है Cee एक Jeeoo को लेटर लीती है इस लेटर पढ़कर Jeeoo को लगता है कि उसकी girlfriend यानि कि जो पहली वाले Cee थी ये उसे मिलना जाती है वो अपनी पुराने वाली Cee से मिलने से पहले अब जो currency है इसे break up कर लेता है ये अभी की Cee इस पर बहुत ही चिट जाती है कही थी है क्या मैं सिर्फ time pass थी Jeeoo कहता है कि मैं एक सहारा डून रहा था Cee कहती क्या मैं सिर्फ एक सहारा ही थी इसे जादा में कुछ नहीं थी इससे वो मारने लग जाती है बहुत ही तमाशा खड़ा करती है इसके बाद Jeeoo अपनी पुरानी Cee से मिलने के लिए आता है जब वो कैफे में बैठता है तो Cee का जो पुराना फेस था इसको उसने cut off करकर अपने फेस पर लगाए हुआता है जो सब कुछ था ही अब Jeeoo को पता चल जाता है उसे बहुत ही बुरा लगता है वो कहता है कि तुम पागल हो तुम ऐसा कैसे कर सकती हो Cee कहती ही कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हो इसी वज़े से मैंने यह सब किया था Jeeoo अप रोने लग जाता है Jeeoo कहता है कि तुम पागल हो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता इस कै diapers में है बहुत ही loud बात करे होते है तो एक customer को इन से परिशानी हो जाती है Jioo को बहुत ही घुसाया हो जाता है तो एक customer और Jioo ये तोनों एक दूसरे से बहुत fight करते है Sihi को अब बहुत ही बुरा लगते है वो अपना mask लेकर doctor के पास आती है इसे उसका मास्ट दे देती है C.E. जब वहां से चली चाती है तो जिइू भी थोड़े टाइम में वहां आ जाता है जिं दौक्टर के पास C.E. का मास्ट देखता है जिं उसे बुझता है क्या तुम उससे जानते थे थोड़े दिन बाद S.E. को डॉक्टर को कॉल आता है J.E. डिसाइड करता है कि उसे भी प्लैस्टिक सर्जरी करनी है यह सर्जरी करते वागद उसके जो फोटोज होती है यह डॉक्टर S.E. को दिखाता है यही बताने के लिए डॉक्टर ने उसे बुलवाया था S.E. देखकर रोने लग जाती है उसे बहुत पच्टा होता है S.E. जब घर जा रहे होती है तो मास्क में उसे एक आदमी दिखता है उसे लगता है कि यह जीवू ही है तो उसके पीची पीची हो जाती है इसके पास कैमेरा भी होता है और जीवू को भी फोटो निकालना अच्छा लगता था तो इसे लगता है कि यह वह वही है यह उसके साथ लेक पर आ जाती है इसको लगता है कि S.E. उसमें इंटरस्टेड है तो यह कहता है यह पाच मेहने बाद मुझसे मिलने के लिए आओ तब मुझे तुम सही से देख सगोगी S.E. सकल्प्षक पाग में जाती है और अब बहुत ही जीवू को मिस करती है अब हम देखते हैं कि पाच मेहने गुजर चुके है और S.E. जीवू को ढूंदी रहती है जो वो पाग में जाती है तो उसे एक लड़का दिखता है उसे ही देख रहा होता है तो इसे लगता है कि वो जीवू ही है इसे हो बाते करती है और उसका हाथ हातों में लेती है जब ही वो जीवू के साथ होती थी तब उसका हाथ उसके हातों में लेती थी उसे कहती थी कि हम दोनों के हाथ एक दूसरे के लिए perfect fit है यही वो check कर रही होती है जब इस लड़के का हाथ वो अपने हाथों में लेती है तो यह fit नहीं होता वो वहाँ से चली जाती है सीही जब अपने apartment में होती है तो वहाँ एक आदमी आता है सीही उसे देखती है तो यह कहता है कि मैं wrong apartment में आ चुका हूँ थोड़ी दिर माद यह फिर से वापस आ जाता है यह उसे coffee के लिए पुछता है सीही उसे अपने apartment में भूलवा लेती है सीही के apartment में स्कल्प्सक पाप में जो फोटो ली थी यह फोटो देखता है सीही को कहता है कि मेरी girlfriend और मैंने भी यही फोटो ली थी सीही को लगता है कि यह जीवू ही है वो फिर से उसके हाथों में हाथ लेती है उससे बुछती है कि मेरा हाथ तुमें कैसा लग रहा है कि कहता है कि मुझे वो warm लग रहा है इसे इसके बच्पन की फोटोस दिखती है और इसे पता जल जाता है कि यह जीवू नहीं है यहां से भी वह जल्दी-जल्दी में निकल पड़ती है नेक्सजे हम देखते है कि जेस स्लेक के पास हो पाच मेने पहले किसी आदमी को मिली थी इसे आदमी के पास वो आ जाती है इसे लगता है कि यही जीवू है यह एक फोटोग्राफर होता है सिही जब इसके अपर्मेंट पर आती है तो सिही के बहुत सारे फोटोस इसने निकाली होती है यह सिही से अफसेस्ट होता है C.E. को लगता है कि यह जीवू है यह उससे पूछती भी है पर यह हाग के देता है जब यह दोनों इंटिमेट हो जाते तो अपना सही का नाम उससे बताता है C.E. अब उससे चीट कर वहाँ से निगल पड़ती है C.E. फिर से कैफे में आ रहे होती है तब ही वह रस्ता क्रॉस करती है रस्ता क्रॉस करते पर एक गाड़ी के सामने हो आ जाती है एक गाड़ी चलाने वाला उससे बहुत गालिया देता है इसके बाद वह कैफे में बेट थी है और इसे realize होता है कि इसी तरह से तो जीवू कालिया देता था उसे पता चल जाता है कि यही जीवू था यह इसे ढूणने के लिए इसके पीछे भागती है यह train station पर आ चुका होता है यहाँ भीड होती है तो उसे वो ढूणने ही भाती है यह फिर जोर-जोर से चिलाने लग जाती है जीवू का नाम लेने लग जाती है यह चिलाते चिलाते ही रोती है कि ब्लीज मेरे सामने आ जाओ जीव से देख लेता है और वहाँ से भागने लग जाता है सीही भी इसके बीचे भागती है जीव दोनों ट्रेंस्टेशन से भाहर आ जाते है जीवू रस्ते से भाग रहा होता है तो उसका एक्सिडन्ट हो जाता है यह गाड़ी के नीचे आकर मर जाता है जीवू अपने आपको गिल्टी समझता था वह सीही ने उसके लिए जो सब किया है ही उसे बहुत ही गलत लगता था उसे पनिश करने के लिए वह कभी भी उससे मिलना नहीं चाहता था वो गभी भी उससे मिलने पाएगा हमें सीही फिर से डॉक्टर के बास आयो हुई है वो डॉक्टर से डिमांड करती है कि वो उसे ऐसा बना दे कोई भी उसे recognize नहीं कर पाए यह plastic surgery करकर जब वो बाहर आती है तो उसके हाथ में वो जैसी बनने वाली है इसका photo होता है जैसा movie के first में होता है कि एक लड़की इससे टकरा जाती है ऐसा फिर से यहाँ होता है अब हम फिर से देखते हैं कि जो लड़की टकरा है थी यह पुरानी वाली सीही थी इसके बाद CD की भीड हमें दिखती है यह movie हमें एक mind band करने वाली ending दे जाती है अगर हम last scene को analyze करें तो हमें CD की भीड बार दिखाए जाती है बहुत सारे faces हम देखते है हमने last scene में देखा है कि plastic surgery करने के बाद जो सीही है और पहली वाली सीही यह एक दूसरे similar है यह कैसे हो सकता है इस movie के director यहां represent करते है कि एक cycle बन चुका है इस बड़ी सी city में हर कोई अपनी identity ढोड़ना चाता है नया वो कुछ बनना चाते है last scene में देखते है कि सीही को अगर face से एक मुका मिला पर जो जैसा हो रहा था वैसा ही वो सब कुछ करेगी हमने आप से वो बहुत insecure है हमेशा किसी ना किसी चीज से वो भागती रहती है movie के first से ही उसे लगता था यह जीव उसे प्यार नहीं करता पर ऐसा कभी भी नहीं था जीव उसे बहुत ही प्यार करता था और जीव उसे कभी भुला नहीं पाया था सीही हमेशा अपने आपको खाती रहती थी और इसलिए उसने गलत कदम उठाये थे उसने plastic surgery कर वाली उसे लगाता है कि सब कुछ अब ठीक हो जाएगा जीव भी उसके पास आच चुका था फर भी उसे वाइड में सुसोती थी उसे लगता था कि जीव पुरानी वाली सीही को भी प्यार करता है अपने आपको फिर से वो insecure फिल करा थी है उसे सब कुछ मिल गया था फिर भी वो सही से नहीं रह पाई जब last में जीव मर जाता है तो फिर से एक नहीं identity वो ले लेती है जो problem था यह सीही के mind में हमेशा से था उसकी thought process बहुत ही गलत थी उसी तरह से हमें अपने आपको एक्सेप्ट करना चाहिए हम अपने आपको ही अगर superior नहीं समझेंगे तो हमें लगेगा कि लोग भी हमें inferior समझते हैं यह जो हमारा face से हमारी जो body है यह भावान का दिवावा gift है इसे हमें accept करना चाहिए अगर हमने इसे change भी कर दिया तो हम हमारी thought process को change नहीं कर सकते अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रू कर दिजएगा मैं बहुत सारी movies लेकर ना तरहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दिजए और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूग के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया